YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ कर्नाटक विधानसभा चुनाव का प्रचार करने के बाद अब आगरा के दौरे पर हैं और कर्नाटक से सीधे हवाई मार्ग से आगरा पहुंचे यूपी सीएम योगी आदित्यनाथ circuit house में विश्राम करेंगे और फिर तूफानी बारिश से प्रभावित क्षेत्रों का दौरा करेंगे। और दरअसल 2 फरवरी को आए भीषण आंधी तूफान ने कई लोगों को अपनी चपेट में ले लिया था। आगरा आंधी तूफान से सबसे ज्यादा प्रभावित क्षेत्र हैं और यानी कि हालांकि इससे पहले शुक्रवार को डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा भी आगरा के कई क्षेत्रों का दौरा कर हालत का जायजा ले चुके हैं। तो यहां पर कुछ दिन पहले आंधी तूफान आया था और इसका जायजा लेने के लिए सीएम योगी आदित्यनाथ पहुंच गए हैं और वो कुछ देर बाद घटनास्थल का जायजा लेंगे। तो आगरा पहुंच गए हैं सीएम योगी आदित्यनाथ और सर्किट हाउस में पहले विश्राम करेंगे और उसके बाद वो वहां पर घटनास्थल पर जाकर जायजा लेंगे। तो कई लोगों को, कई लोगों की इस आंधी तूफान में जान चली गई थी। तो इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए अमित शर्मा हमारे साथ जुड़ गए हैं। तो दौरा शुरू हो गया है योगी आदित्यनाथ का या अभी नहीं हुआ है?
आ, मैं आपको बता दूं कि कल रात को वो साढ़े नौ बजे यहाँ आगरा सर्किट हाउस आ चुके थे।
जी।
उसके बाद में सुबह का उनका जो दौरा था, उनका निकलने का जो प्रोग्राम था, आठ बजे से लेकर साढ़े आठ बजे तक का आरक्षित प्रोग्राम था।
जी।
उसके बाद का नौ बजे यहाँ से निकलने का था उनका, दस बजे तक वो हवाई सर्वेक्षण करने का था।
जी।
लेकिन उस दौरे को चेंज करते हुए उन्होंने अभी अभी एसएन में दौरा किया है। एसएन से जो घायल जो हैं वहां पर उनसे मुलाकात करने के बाद अभी यहाँ से निकले हैं और यहाँ से सर्किट हाउस पहुंचेंगे, सर्किट हाउस से एयरपोर्ट जाएंगे, एयरपोर्ट से फिर हवाई सर्वेक्षण करेंगे अभी।
जी। जी, बहुत बहुत शुक्रिया अमित शर्मा तमाम जानकारी के लिए। तो यहाँ पर यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ आगरा पहुंचे हैं, वहां पर दौरा करेंगे कुछ ही देर में। और जहां पर भी आगरा में जो तूफान आया था, जितने भी प्रभावित क्षेत्र हैं वहां का दौरा किया जाएगा, हवाई दौरा किया जाएगा और घटनास्थल का जायजा लिया जाएगा कि कितना नुकसान हुआ है। तो यहाँ पर सीएम योगी आदित्यनाथ आगरा पहुंच गए हैं और कुछ ही देर में वो दौरा शुरू करेंगे।